बहुत स्वागत Kahani Kursi Ki देख रहे हैं आप। महाराष्ट्र चुनाव की चर्चा हम लोग कर रहे हैं। आप बात करते हैं जरा असदुद्दीन ओवैसी की। पहले एक डिस्क्लेमर मैं दे देता हूं, क्योंकि अक्सर आप लोग भी हमसे कहते हैं कि इतनी ओवैसी की बात आप लोग क्यों करते हैं, महाराष्ट्र के चुनाव में वो कितना बड़ा फैक्टर है भला, 16 सीट पर तो चुनाव लड़ रहे हैं, सब बातें सही हैं। लेकिन आप ये देखिए कि ओवैसी को एंगेज दूसरी तरफ से कौन करता है, देवेंद्र फडणवीस खुद। देवेंद्र फडणवीस भी चाहते हैं कि ओवैसी बोले और ऐसा बोले कि हमको उसका जवाब देने का मौका मिले और इस लड़ाई में जो है फिर लोगों तक वो संदेश जाए कि आपको किस खेमे में रहना है, सामने वाला खेमा सेट है, आपको इधर तैयार होना है। तो इसलिए आपको उनकी बात मैं सुना रहा हूं। और फिर बोलने में तो इनका अंदाज है अलग। सोलापुर में रैली कर रहे थे और इस दौरान असदुद्दीन ओवैसी उस वक्त हैरान खुद हो गए जब इन्हें सोलापुर पुलिस ने बड़े मंच पर नोटिस दे दिया। चुनाव प्रचार के दौरान पुलिस ने ओवैसी को नोटिस दिया, भड़काऊ भाषण न देने की हिदायत दी। ओवैसी सोलापुर में AIMIM के उम्मीदवार फारूक शाब्दी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए पहुंचे थे और इसी दौरान पुलिस की टीम भी आ गई और भारतीय नागरिक संहिता की धारा 168 के तहत असदुद्दीन ओवैसी को नोटिस दे दिया गया, जिसमें किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेस न पहुंचाने और भड़काऊ भाषण न देने की हिदायत भी साथ में थी। अब ये खुद मंच पर पढ़ा नोटिस लाइव, बोले देखो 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 देखो, ये मुझे नोटिस मिल गया है, अभी लव लेटर आया है, हमारे ससुर ने हमको लव लेटर दिया है, हम दामाद हैं, इसीलिए सिर्फ हमको नोटिस देंगे और किसी को नहीं देंगे। तो कुछ एक बातें हैं असदुद्दीन ओवैसी की आपको सुना रहा हूं।
हम बैठे हुए थे मंच के ऊपर, तो मेरे को आके कोई एक कागज दिए, कागज दिए, देखे आप लोग क्या था, बोलता हूं मैं आपको, सुनो सुनो, बहुत मजे का है, बहुत मजे का है। मेरे को jail road police station commissionerate Solapur से हमारे सीनियर पुलिस इंस्पेक्टर साहब ने सेक्शन 168 BNSS की नोटिस दिए, मेरे को लव लेटर दिए, हमारे ससुरे की तरफ से आई नोटिस। दामाद से बहुत मोहब्बत करते हैं ना इन्हों, और हम इनके भाईजान हैं, ससुरे भी उन्होंने हैं, हम उनके भाईजान भी हैं। I love you. अच्छा, यहां इसमें क्या लिखे? इसमें लिखे, अंग्रेजी में बोल रहा हूं, लिटिल लिटिल इंग्लिश आती है मेरे को। उन्होंने लिखे बी की जगह बी ई आना, आप बी आर ई लिख लिए, खैर मेरे को नहीं। लीगल, लीगल की स्पेलिंग भी गलत है, L E G A L, आप L E A G L लिख दिए। अभी टाइम कितना है? हाँ 15 मिनट है। अभी Very sorry, very sorry. 945, देखो 945। अरे न, अभी मैंने लिखा रिसीव द नोटिस, माने नोटिस रिसीव कर लिया मैं। बैठो बैठो, भाईजान बोल रहे बैठो। अपोज द कंटेंट्स हैं जो लिखे हम उसको अपोज करते। मोदी को नोटिस नहीं दिए, ओवैसी को दिए। 3 दिन पहले मोदी आए थे, मोदी को देना था ना, देना था नहीं देना था, उनको नहीं दिए, ओवैसी को दिए, क्योंकि मैं सन इन लॉ हूं, क्या हूं नहीं मालूम। In lighter vein, don't take it seriously. अब ये आप बताइए ये क्या है? ये जा मैं चले जाता हूं महाराष्ट्र में, आपसे मोहब्बत का इसका खत लेकर आए हैं हम, आइए। तो मैं भी उनको दिल में देख के बोला वाह मेरी महबूबा आ रही है। वो एक छोटा बच्चा है, नहीं मे-, मेरे स्टैंडर्ड से बोल रहा हूं, मेरी गलती नहीं, मैं लंबा हूं तो हमारे अब्बा की गलती है। तो उन्होंने बोल रहे मैं मस्जिद में घुस के मारता हूं। मेरे को समझ में नहीं आया कि ये 168 बी एन डबल एस की नोटिस उसको नहीं दिए, नहीं दिए ना, नहीं दिए उसको। डिप्टी सीएम फडणवीस बोले, क्या बोले? वोट जिहाद, धर्म युद्ध। ये धर्म युद्ध है इलेक्शन, ये वोट जिहाद है इलेक्शन। उनको तो नोटिस नहीं देते बी एन डबल एस की, हमको ही देते। अच्छा, हैरत की बात यह, मैं पुलिस वालों को भी बोल रहा हूं, जब ये B N double S, B N S का कानून पार्लियामेंट में पास हो रहा था, अपोजिशन को सस्पेंड कर दिया गया था, मैं अकेला था वहां पे, तो वाहिद एमपी था मैं इम्तियाज जलील के साथ जो इस कानून को कहा था ये गलत इस्तेमाल होगा इसका, बी एन डबल एस का।
ओवैसी साहब की बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। एक बात मैं जरूर कहना चाह रहा था, जब ये बोलते हैं बहुत से लोग कहते हैं जो इनके विरोधी भी हैं कि भाई देखो आदमी बात तो लॉजिक से करता है, संविधान की बात करता है, उनके पीछे बड़ा बड़ा संविधान पीछे भारत का लिखा भी हुआ है, वो कोट कर देते हैं ये दफा ये दफा ये ये एक्ट और फलाना एक्ट, ये, ये धारा, सब कुछ ठीक है अपनी जगह पर। असदुद्दीन ओवैसी ने भी जो 15 मिनट वाली बात पर जो इस तरीके से रिएक्शन किया, इसकी अपेक्षा तो इनसे नहीं की जाती है। इनके छोटे भाई ने किया, बोला 15 मिनट पुलिस हटा लो देख लेंगे, आज तक इन्होंने इसको, उसको कंडेम भी नहीं किया।
लेकिन आज तो ये उसकी उस स्टेटमेंट पर हंसी उड़ा रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे। आपको लाख मुंह बना करके मस्करी करनी है, आप चुनाव में कर सकते हो। वो बयान देश विरोधी बयान था, देश में आग लगाने वाला बयान था। आपने आज तक उसके खिलाफ एक शब्द नहीं बोला और आप आज इसको क्या कहेंगे? अगर आप उस पर हंस रहे हैं तो मतलब आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं ना, कह दिया तो ठीक है, ये 15 मिनट के लिए पुलिस हटा लो और फिर देख लो, अंदाजा लगाइए जरा 15 मिनट के लिए वाकई पुलिस देश में हट जाए तो क्या हो जाएगा।
देखिए, सोलापुर में ओवैसी साहब बोल रहे थे, इनके पहले इनके जो छोटे भाई है, जो उन्होंने जो पंद्रह मिनट का जिक्र किया था वो औरंगाबाद में किया था, संभाजी नगर की सभा में। और वो जो बोल के गए थे, इनको जो नोटिस दिया उसका कारण क्या, जो जो बोल के गए थे पंद्रह मिनट का, उसके बाद मुस्लिम युवाओं के अंदर व्हाट्सएप पे मैसेज चले कि पंद्रह मिनट के लिए पंद्रह युवाओं को इकट्ठा होना है और पंद्रह मिनट मंदिर के बाहर अपने को खड़े रहना है। ये मैसेज चले थे वहां पर। तो उन्होंने जो पंद्रह मिनट का जिक्र किया था उससे संभाजी नगर का माहौल बहुत तनावपूर्ण हो गया था। वो हालांकि पुलिस ने वहां पर उस मामले को संभाला और युवाओं को वहां से हटाया।
हम्म
ये पंद्रह मिनट का जिक्र कर कर जाते हैं और उस, उसके बाद जिस तरीके से वहां माहौल खराब होता है समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर, और मुस्लिम युवा वहां पर, अब वहां पर इस तरह के संभाजी नगर में चर्चा हो रही है, भिवंडी के एरिया में चर्चा हो रही है कि पंद्रह मिनट हम लोग इकट्ठे हो जाएंगे तो कितने लोगों का क्या स्थिति बिगड़ेगी, ये हम बताना चाहते हैं।
हम्म
तो ओवैसी साहब को जो नोटिस दिया है, मुझे लग रहा है ओवैसी साहब को सभा नहीं करने देनी थी जिस तरीके से वहां जिक्र कर रहे हैं। और ओवैसी साहब ने जिस तरीके से उस दिन कहा था अपनी दाढ़ी पे हाथ रखते हुए, अरे अयोध्या हार गए, उस जिस तरीके से उन्हें व्यंग्यात्मक लगे से कहा था, देवेंद्र फडणवीस का जवाब आ गया उसका।
हम्म अच्छा,
कल देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि आप तो अभी बोल रहे हो दो हज़ार उनतीस में हम आपको बताते हैं हैदराबाद के अंदर आप कैसे जीतते हो, ओवैसी से देख लो दो हज़ार उनतीस में आप जीत के दिखाना हैदराबाद में।
तो हैदराबाद की चुनौती दे दी इनको।
चुनौती दे दी है कि दो हज़ार उनतीस में हम वहां पर भगवा फहरा कर आएंगे।
अब बाकी बातों पर हम चर्चा कर सकते हैं। जैसे उन्होंने कहा कि भाई फडणवीस बोलते हैं ये धर्म युद्ध है, ये वोट जिहाद किया तो हम इनके खिलाफ धर्म युद्ध करेंगे, इस पर क्यों नहीं एक्शन लेता है कभी चुनाव आयोग? हर्षवर्धन जी।
नहीं, मुझे लगता है कि ये कई बार ये चर्चा होती है और ये पैरामीटर कोई तो सेट करना पड़ेगा, लेकिन ये तो नहीं चल सकता है ना कि आप मुस्लिम वोटों के एकत्रीकरण के लिए कोई भी बात कीजिए, दीन के लिए, अपने मजहब के लिए, अपनी जमीन के लिए, अपने अल्लाह के लिए, अपने इस्लाम के लिए, वो सब आप कहते रही तब तक आप कहते हैं तब तक ये सेकुलरिज्म चल रहा है। और दूसरा कोई अगर ये बात कहेगा तो आपको लगेगा गलत है। अगर सलमान खुर्शीद की भतीजी, मेरे ख्याल से उन्होंने जब चुनाव के वक्त कहा था कि भाई वोट जिहाद करो सब मिलकर आएंगे, तब
हम्म
वहीं से चला ये शब्द
किसी ने नहीं, तभी वहीं से ये शब्द आया, उनकी भतीजी ने ये बोला था तब से ये शब्द आया, वो शायद समाजवादी पार्टी के लिए प्रचार कर रही थी
समाजवादी पार्टी,
फर्रुखाबाद।
फर्रुखाबाद में। अब सवाल यहां यही है कि कौन सा वाला वो मुर्गे अंडी, मुर्गा या अंडा ये वाला खेल हो गया, तो मुर्गी अंडा दोनों में से पहले कौन, अब ये वाला चुनाव आयोग को तय करना है और मुझे लगता है कि तय करना चाहिए।
ठीक है। सर चुनाव आयोग क्या तय भी कर ले तो क्या आप नोटिस दे दोगे, वो जवाब दे देगा, बात खत्म हो जाती
अधिकतम नोटिस, अधिकतम नोटिस पहले भी कुछ इससे ज्यादा नहीं हुआ।
नहीं नहीं, लेकिन सौरभ, यही चुनाव आयोग था सेशन के टाइम में, तो नेताओं की कोई हिम्मत नहीं होती थी। यही चुनाव आयोग था, कोई अतिरिक्त उसका संशोधन थोड़ी हुआ है। निर्भर करता है जिस कुर्सी पर जो व्यक्ति बैठा है वो कैसे उस कानून का पालन करवाता है। तो इसलिए जो हर्षवर्धन जी कह रहे हैं, ये पैरामीटर एक मानदंड तय होना चाहिए। बाला साहब ठाकरे को डिफरेंचाइज किया गया था एक बयान पे, याद करिए, हाई कोर्ट से जो है छह महीने छह साल के लिए वोट देने
वोट देने का अधिकार नहीं।
वोट नहीं दे, वोट नहीं दे पाते।
का अधिकार वही मतलब लिया गया था। तो ऐसा नहीं इस देश में पहले एक्शन नहीं हुए हैं।
हम्म
सवाल ये संस्थाएं जो है वो चाहे कोई भी हो, चाहे ओवैसी हो, चाहे वो हेमंत बिस्वा शर्मा हो, चाहे कोई भी हो, जिनके बयानों को लेकर के आपत्तियां होती हैं इधर से या उधर से, एक पैरामीटर आपको तय करना पड़ेगा।
ठीक है सर, ठीक ठीक,
चाहे मुसलमानों के नाम पर इकट्ठा करें, हिंदुओं के नाम पर इकट्ठा करें, जाति के नाम पर इकट्ठा करें, वो हाँ सब हो रहा, खुला खेल हो रहा है।
सब हो रहा है सर, अब तो सब हो रहा है। देखिए मुसलमानों की बहुत सारी बॉडीज ने, मैं आपको बता, मुसलमानों की बहुत सारी संस्थाओं ने खुलकर कहा महाविकास आघाड़ी को वोट करो।
तो जैसे आपका खुला खेल होता है कुरुक्षेत्र का, खुल्लम खुल्ला, वैसे ही खुल्लम खुल्ला बोल रहा है।
फिर ये शंकराचार्य अविमुक्तेश्वर अविमुक्तेश्वरानंद जी, उन्होंने खुलकर कहा हिंदुओं एकनाथ शिंदे की सरकार को वोट करो।
हाँ
अब जैन समाज भी एक चिट्ठी कल मैं देख रहा था, पता नहीं वो कितनी जेन्युइन थी, एक जैन समाज की चिट्ठी घूम रही है। जैन समाज कह रहा है कि खुलकर, मुंबई में जैन है वहां काफी, कि आप आप वोट करो बीजेपी
झारखंड में झारखंड में यादव समाज की चिट्ठी घूम रही कि भारतीय जनता पार्टी को वोट करो, बहुत हो गया, तेजस्वी यादव का अपमान कर दिया राहुल गांधी ने।
को। अच्छा,
हाँ, तो चिट्ठियां तो घूमे।
झारखंड में भी चिट्ठी घूम रही कि राहुल गांधी का राहुल गांधी ने तेजस्वी यादव का अपमान कर दिया और भारतीय जनता पार्टी यादवों को सब दे रही, यहां तो कुछ मिल नहीं रहा, तो यादव समाज की भी चिट्ठी घूम रही भाजपा के पक्ष में।
किसकी चिट्ठी पर कितने एक होते हैं लोग, लेकिन सवाल यह है ना।
नहीं, चिट्ठी से एक नहीं होते, लेकिन कम से कम बातचीत जब आप करते हैं तो उसमें तो ये डिबेट आती है।
Sajjad Nomani All India Muslim Personal Law Board के, उन्होंने पहले ही कहा था मैंने 25 उम्मीदवारों की लिस्ट दी है। अब कल तो उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी कर दिया कि हम इतनी सीटों पर इस इत, ये ये इस इस कास्ट का कैंडिडेट इतने हैं, इस कास्ट के इतने, हम इनको समर्थन दे रहे हैं। उन्होंने बाकायदा उसके लिए लिस्ट जारी की है कि हम इनके पीछे खड़े हैं।
चुनाव आयोग क्या कर रहा है, मैं ये तो पूछ रहा हूँ।
सर हम तो यहाँ ये बहस करके थक गए कि ये सही सही है या गलत है।
क्या
बहुत से लोग कहते हैं नहीं ठीक है, आप किसी को भी बैक कर सकते हो, इसमें क्या इलीगल है।
लीगल कुछ नहीं है और लीगल कुछ नहीं है तो फिर चुनाव आयोग कह दे सब इलीगल, सारा लीगल है। व्यवस्था तो चुनाव आयोग को करनी है ना।
हम्म
जब आप जिस वक्त चुनाव आयुक्त की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है चुनाव आयोग की, तो बताया जाता है, पैरामीटर्स लेके जाते हैं, हेट स्पीच फलाना
इसमें ओवैसी के बयान में
ए, ए, एक सेकंड, देवेंद्र कुछ बोल रहा है।
ढिकाना ये नहीं होगा।
ओवैसी का लेकिन ये जो बयान है इसमें कोई ऐसी बात उन्होंने नहीं कही है जो सवाल
हाँ
सिर्फ इनकी बात नहीं कर रहे
उन्होंने खड़े किए हैं
हाँ, नहीं हम लोग
हैं हम लोग, जनरली।
जैसे वो ये कह रहे हैं कि भाई पुलिस ने कैसे नोटिस भेज दिया, रिटर्निंग ऑफिसर के भेजने का काम है, बाकियों को क्यों नहीं नोटिस जा रहा है।
जनरल बात कर रहे हैं इसमें ऐसी है।
तो आमतौर पर आप देखें,
लेकिन ये पंद्रह मिनट वाली बात पर वो हंसी की बात नहीं है,
नहीं, इस बयान पर तो कहानी है जिसपे नोटिस आया
देखिए वो तो पहली बार उनका वो रिएक्शन था, वो निश्चित तौर पर हंसी की बात नहीं हो सकती। लेकिन इसके अलावा अगर आप देखें तो पूरे ओवैसी के स्पीच में कहीं भी वो देते हो, चाहे पार्लियामेंट में देते हो या पार्लियामेंट से बाहर देते हो, एक लाइन वो ऐसी नहीं बोलते जिसमें आपको ये लगे कि हाँ ये आपत्तिजनक बात है, ये नहीं कर सकते, ये कानून के खिलाफ हो।
हाँ, या कानून के खिलाफ है।
जो तथ्य कानून के हिसाब से सही होते हैं वो व्यक्ति अपने लोगों के बीच पुरजोर तरीके से करता है और सब ये कर रहे हैं।
इतनी सी बात है ना। देखिए इनके जितने भाषण होते हैं, बीजेपी इसका इस्तेमाल अपने लोगों को एकजुट करने के लिए करती है ना।
निश्चित तौर पर इस बार महाराष्ट्र के इलेक्शन में जैसा कि आपने कहा कि 16 सीटों पर मात्र वो लड़ रहे हैं, लेकिन नैरेटिव सेट करने में ओवैसी का योगदान बहुत ज़्यादा है, इसलिए कि जो विपक्षी पार्टियां हैं ओवैसी जो खुलकर करते हैं वो पर्दे के पीछे करती हैं।
हम्म
तो बीजेपी के लिए भी वो सूट इस लिहाज से कर जाता है कि उस नैरेटिव पे फिर डिस्कशन होने लगता है, पब्लिक डिस्कोर्स बनता है।
ठीक।
अदरवाइज जो अपीजमेंट का आरोप लगता है अपोजिशन के पार्टियां पर्दे के पीछे वो कर रही होती हैं, ओवैसी वो खुल के करना शुरू करते हैं।
एक दौर में
प्रियांक प्रियांक खड़गे का बयान अगर है तो निकाल लीजिए जरा, उस खबर पर हम लोग बात कर लें। प्रियांक खड़गे, प्रियांक खड़गे की बात मैं करना चाह रहा था क्योंकि आज पुणे में रैली करने वाले हैं मल्लिकार्जुन खड़गे।
योगी जी।
अब ये मामला थोड़ा गंभीर है क्योंकि उनके परिवार के हादसे से जुड़ा हुआ है। मल्लिकार्जुन खड़गे के परिवार की हत्या कर दी गई थी, उनकी माताजी, उनकी बहनें, परिवार के और लोगों को जिंदा जला दिया गया था। जब आज़ादी के समय निज़ाम, अभी हैदराबाद का निज़ाम था, और उस वक्त ये उसको तय करना था कि वो वो क्या करना चाहता है, पाकिस्तान, भारत। उस वक्त कुछ लोगों ने कोशिश की थी कि हम लोग इंडिपेंडेंट राष्ट्र बन जाएं, कंट्री बन जाए, नहीं हो पाया। उसकी एक प्राइवेट आर्मी थी जिसको रजाकार कहते हैं, हम कल भी बात करें तो उन्होंने खूब अत्याचार किया क्योंकि जो रहने वाले थे प्रजा थी वहाँ की निज़ाम की, वो सब हिंदू थी, तो खूब उन्होंने उस पर अत्याचार किया। और क्योंकि वो लोग जाहिर है हिंदुस्तान के साथ आना चाहते थे, उन लोगों ने जला के मारा था। अब इसके बाद जो है इसको योगी जी ने कहा कि आप वो ये बात बोलनी चाहिए। खड़गे साहब ये कह ये कह चुके हैं कि मैं नहीं बोलूंगा मेरे परिवार को किसने मारा। कुछ लोग कहते हैं कि वो इसलिए नहीं बोलना चाहते ताकि ये एक असमंजस बना रहे कि वो दलित हैं तो उनको कोई ऊंची जात वालों ने तो नहीं मार दिया था। किसी को फैक्ट क्या पता, लेकिन फैक्ट यही है कि उनके परिवार को रज़ाकारों ने मारा था। अब उनके बेटे का स्टेटमेंट आ गया सर, उनके बेटे ये कह रहे हैं कि हाँ मेरे परिवार को, मेरे पिता के परिवार को रजाकारों ने मारा था, लेकिन इसके इसके जिम्मेदार सारे मुसलमान तो नहीं है ना, सारे मुसलमानों को तो हम लोग दोष नहीं दे सकते ना, और हम लोग ऐसी राजनीति नहीं करते। फिर आगे वो आए हिंदू वाले एजेंडा पर, उन्होंने कहा कि मेरे हम लोग दलित हैं, आपकी विचारधारा, योगी आदित्यनाथ से कहना है, आपकी विचारधारा ने दलितों के साथ जितना अत्याचार किया है, तो मैं ये भी तो नहीं कह सकता ना कि जितने लोग आपके समर्थक हैं वो सभी लोग दलितों के साथ हिंसा करने वाले लोग हैं।
नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या कर दी थी और नाथूराम गोडसे हत्यारा था, इसमें कहीं कोई शब्द मुझे बचाने की जरूरत नहीं है। लेकिन चितपावन ब्राह्मणों ने कौन सा अत्याचार कर दिया था जिनको कांग्रेसियों ने खोज खोज के मार डाला था? इंदिरा गांधी की हत्या उनके सिख बॉडीगार्ड्स ने कर दी थी। बिल्कुल हम सब उस पीड़ा को आज भी महसूस करते हैं, लेकिन देश भर में कांग्रेसी गुंडों ने सिखों का नरसंहार क्यों कर दिया था, यह सवाल तो पूछा जाएगा ना। और अगर दलितों के साथ अत्याचार हुआ, जो राहुल गांधी विदेश की धरती पर जाकर कहते हैं कि जो 80 के दशक में, 70-80 के दशक में दलितों के साथ होता था, आज वो मुसलमानों के साथ हो रहा है, तो इसका मतलब राहुल गांधी के बाप दादा नानी जो लोग भी थे वो सब के सब क्या कर रहे थे, सबके साथ वो गलत काम कर रहे थे। इसका मतलब राजनीति में आप इसका इस्तेमाल तो करेंगे कि हम दलित हैं, हमारे साथ अत्याचार, जबकि आपके साथ कोई अत्याचार नहीं हुआ। जो कुछ आप कह रहे हैं, आपके पिता लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, देश की सबसे पुरानी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, आप उनके बेटे फिर भी मंत्री, आपके बहनोई वो भी शायद सांसद लड़े थे, क्या जीत गए कि नहीं वो याद नहीं आ रहा है, वो भी शायद हो गए। आपको फ्री में वहां से अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी से जमीन मिल जाती है, आप वक्फ की जमीन पर कब्जा कर लेते हैं, तब आप दलित नहीं रहते। लेकिन जैसे ही कोई बात होगी तुरंत आपको याद आ जाता है कि आप दलित हो, आप दलित आपको याद आता है तब आपको हिंदू याद आता है, लेकिन जब स्टालिन कहते हैं तो आप भी उसमें हाँ में हाँ मिलाते हैं कि सनातन।
ठीक है, एक बार स्टेटमेंट आ गया, स्टेटमेंट आ गया, जरा सुना देते हैं। प्रियांक खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे।
I think, uh, he does not understand uh, the pain of uh, uh, pain of communal riots, and uh, of course, Razakars uh, did uh, what they did to our family. They torched the house. They a few people of um, uh, of our family died. That does not mean that the entire Muslim community is bad. The Razakars did it. The Muslim community did not do it. Just like how uh, certain sections of the community do not allow Dalits to get inside into the temples. That does not mean the entire uh, community is bad, right? So uh, the atrocities that you do is okay, but the atrocity somebody else does is the community uh, color, give a community color to it, that's wrong.
अरे आज महाराष्ट्र के इलेक्शन में ये मुद्दा क्यों बना, सवाल तो ये होना चाहिए ना सर। योगी जी ने मुद्दा इसलिए बना, भाई खुल के कहो किसने मारा आपके परिवार को, बोलते क्यों नहीं हो?
सीधा सीधा वोटों के ध्रुवीकरण का मामला है।
हम्म
योगी जी चाहते हैं कि खड़गे जी को सामने ला करके और रजाकारों का मुद्दा ला करके हिंदू मुस्लिम वोटों का जो ध्रुवीकरण है वो हो जाए, और इसलिए वरना रजाकार सैंतालीस में रजाकार हुए थे, अब सन चौबीस में रजाकारों की चर्चा हो रही है, तो ध्रुवीकरण की राजनीति का, का वो है। और इसलिए योगी जी ने रजाकारी क्यों चुना, इसके अलावा और भी तो बहुत सारे उदाहरण हो सकते थे, लेकिन उन्होंने बहुत सुनियोजित तरीके से कि इससे बाकायदा वोटों के ध्रुवीकरण का एक लाभ मिल सकता है, तो इसलिए ये, और उसका जवाब ये दे रहे हैं प्रियांक खड़गे, ये, ये बचाव की मुद्रा में है। अब खड़गे जी आज क्या बोलते हैं पुणे में वो समझ में आएगा, लेकिन मुझे लगता है कि देखिए जो भी हर्षवर्धन जी कह रहे थे, बिल्कुल मैं इनकी बात से सहमत हूँ कि गांधी जी की हत्या एक नाथूराम गोडसे ने की, उसमें सारे चितपावन ब्राह्मण कतई दोषी नहीं थे। इंदिरा गांधी की हत्या दो उनके अंगरक्षकों ने की, इसका मतलब थोड़ी कि उनकी बिरादरी के सारे लोग दोषी हों। गोधरा कुछ अपराधियों ने किया, लेकिन सारे मुसलमान थोड़ी दोषी थे गुजरात के। तो इसलिए ये पूरी कम्युनिटी को दोष देना कहीं, ये मुझे लगता है गलत है, चाहे वो उन्नीस सौ चौरासी का मामला हो, चाहे वो गांधी जी की हत्या के बाद जो चितपावनों पर हुआ उसका मामला हो, या दो हज़ार गोधरा के बाद जो गुजरात में हुआ वो मामला हो, या आगे कहीं कुछ भी हो, तो पूरी कम्युनिटी को दोष देना ये कतई उचित नहीं है। कुछ लोग होते हैं गड़बड़, वो करते हैं, उनको पकड़िए, उनको कानून की सजा दीजिए, यही यही कानून का शासन है।
हम्म ये मामला भी आगे बढ़ाएंगे योगी जी, आपको लगता है?
निश्चित तौर सौरभ, ये नैरेटिव बड़ा सूट करता है ना। और प्रियांक खड़गे जो कह रहे हैं, योगी आदित्यनाथ ने भी सिर्फ यही कहा है कि रजाकारों के बारे में, उन्होंने कुछ और नहीं कहा था, और फैक्ट है वो, वो माने भी इस बात को।
लेकिन निश्चित तौर पे क्योंकि दलित कार्ड बार बार मल्लिकार्जुन खड़गे या उनके बेटे इस कार्ड को खेलते हैं, तो इसके सहारे भी, हाँ बिल्कुल, मैंने कहा कि जानबूझ के उन्होंने सीधे सीधे कुछ बोलने के बजाय इसमें भी वो एंगल लेकर आने की उन्होंने कोशिश की।
अच्छा, वो इसमें दलित ले आए, बात हो रही कुछ और, उसमें वो दलित ले आए।
लेकिन अगर बीजेपी के हिसाब से देखें तो निश्चित तौर पर ये नैरेटिव उनको बड़ा सूट किया कि अगर आप बोल रहे हैं, वो रिएक्ट कर रहे हैं, वैसे ही रिएक्ट कर रहे हैं, तो इलेक्शन में यही तो चाहिए होता है किसी भी पार्टी को। और उस हिसाब से योगी आदित्यनाथ ने निश्चित तौर पर जो कार्ड चला था शायद उसका रिजल्ट उन्हें लग रहा होगा कि मिल गया।
वो दलित इसीलिए लाए हैं कि जो बटोगे कटोगे है ना, तो कहा दलित को आगे ले आऊं, ताकि अगर रजाकार को आगे लाए तो वो दलित आगे ले आए। तो ये वही ध्रुवीकरण की राजनीति है दोनों तरफ से।
ठीक।